गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम शुरू करेंगे हिंदी व्याकरण। जो बुक है हमारे पास दीपिका व्याकरण, उससे हम व्याकरण सीखेंगे और आज हम शुरू करेंगे फर्स्ट चैप्टर। फर्स्ट चैप्टर का नाम है मेरा परिचय, यानी कि आपका परिचय। तो इसमें आपको जो ये कुछ एक लाइंस दी हुई हैं, इसमें आपको आपके बारे में लिखना है। जैसे कि आपका नाम क्या है, आप कितने वर्ष के हैं, आप किस जगह पर रहते हैं, आपके पिताजी का नाम, आपके पिताजी क्या काम करते हैं, जैसे कि शिक्षक, डॉक्टर, वकील, तो वो लिखना है आपको। उसके बाद आपकी माताजी का नाम लिखना है और आपकी माताजी क्या करती हैं वो लिखना है। और लास्ट में आपके भाई या बहन जो भी हैं उनका नाम आपको यहाँ लिखना है। नेक्स्ट है अपनी कक्षा के बारे में लिखिए। तो आपको अपनी कक्षा यानी कि अपनी क्लास के बारे में लिखना है। जैसे कि मेरी कक्षा में डैश बच्चे हैं, यानी कि आपकी कक्षा में कितने बच्चे हैं, आपके टीचर का नाम, उसके बाद आपकी कक्षा में एक चीज़ है, क्या होता है कक्षा में, यानी कि आपके क्लास में क्लास में होता है एक ब्लैक बोर्ड, तो मेरी कक्षा में एक ब्लैक बोर्ड है। उसके बाद क्या है लाइन कि मेरे साथ कौन बैठता है, यानी आपके साथ जो भी बैठता या बैठती है आपको उनका नाम लिखना है। और मेरी कक्षा बहुत कैसी है आपकी कक्षा, तो आपकी कक्षा बहुत बड़ी है या बहुत सुंदर है, आपको वो लिखना है। आओ दोहराएं। चित्र को ध्यानपूर्वक देखकर बताइए कि यह कहाँ का दृश्य है। यहाँ जाकर आप क्या करते हैं, नीचे दिए गए स्थान में लिखिए। तो आपके चैप्टर में हमें एक पिक्चर दी गई है और हमें इस पिक्चर को देखकर ये बताना है कि ये किस जगह का चित्र है और हम वहाँ जाकर क्या करते हैं। तो यह चित्र बगीचे का है और बगीचा बहुत सुंदर है। यहाँ जाकर हम अपने मित्रों के साथ खेलते हैं, यानी कि हम बगीचे में जाते हैं और अपने मित्रों के साथ यानी कि अपने दोस्तों के साथ खेलते हैं। यहाँ हम झूला झूलते हैं और फिसल पट्टी पर फिसलते हैं। जैसे कि आप चित्र में देख सकते हैं कि बच्चे झूला झूल रहे हैं और फिसल पट्टी पर फिसल भी रहे हैं और उन्हें बहुत मज़ा आ रहा है। तो बगीचे में हमें बहुत मज़ा आता है। तो हमने इस बगीचे के चित्र को हमने उसका वर्णन किया। तो इसी तरीके से आपको भी अपनी बुक में ये कंप्लीट करना है।